हेलो, आपका फिर से welcome है आपके अपने चैनल जिसका नाम है Fashion NEXT. और आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं फ्रंट कट कुर्ती के नए नए डिज़ाइन। अगर आप अपने लिए नई कुर्ती बनाना चाहती हैं और डिज़ाइन को लेकर कंफ्यूज हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है। सभी डिज़ाइन एक से बढ़कर एक हैं। वैसे तो आप जानते ही होंगे कि कुर्ती में बहुत सारे डिफरेंट टाइप के फैशन चल रहे हैं। इसमें side cut kurti, A line kurti, Anarkali kurti, high low cut kurti, Naira cut kurti market में धूम मचा रही हैं। और आजकल फ्रंट कट वाली कुर्ती भी बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट और स्टाइलिश लगती है। कुर्ती में दिया गया फ्रंट कट जो कि बहुत ही ज़्यादा यूनिक लगता है और आजकल लेडीज़ को इस टाइप की कुर्ती पहने देखा जा सकता है। ज़्यादातर इस टाइप की कुर्ती ए लाइन में होती है। इनको और भी ज़्यादा स्टाइलिश बनाने के लिए आप इसमें लेस का यूज़ कर सकती हैं या फिर लटकन का भी यूज़ कर सकती हैं। आप चाहें तो इसमें बटन भी यूज़ कर सकती हैं। इससे आपकी कुर्ती का लुक और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव हो जाता है। इसको कंट्रास्ट कलर के बॉटम के साथ कैरी करने पर बहुत ही ज़बरदस्त लुक क्रिएट होता है। आप चाहें तो बॉटम एम्ब्रॉयडरी वाला भी यूज़ कर सकती हैं, वो भी आपको ब्यूटीफुल लुक देता है। इस टाइप की कुर्ती को आप ट्राउज़र के साथ भी पहन सकती हैं, लेगिंग के साथ भी पहन सकती हैं और जीन्स के साथ भी पहन सकती हैं। ये सभी टाइप के बॉटम के साथ अच्छा लुक क्रिएट करती है। बाहर जाने वाली लेडीज़ या फिर कॉलेज गर्ल के लिए ये कुर्ती परफेक्ट ऑप्शन है। प्रोफेशनल लुक के लिए इसके कट को आप लो रख सकती हैं और पार्टी फंक्शन के लिए इसके कट को हाई कर सकती हैं। ये सभी डिज़ाइन जो हमने आपको वीडियो में दिखाने की कोशिश की है, इन सभी डिज़ाइन को देखकर आप अपने लिए एक अच्छा आइडिया क्रिएट कर सकती हैं। इन सभी डिज़ाइन को देखकर आप अपने लिए एक अच्छा आइडिया क्रिएट कर सकती हैं। अगर आप प्लेन कुर्ती ले रही हैं तो आप प्रिंटेड बॉटम को ट्राई कर सकती हैं। अगर आप प्रिंटेड कुर्ती ले रही हैं तो आप प्लेन बॉटम को ट्राई कर सकती हैं। यह एक इंडो वेस्टर्न लुक देती है जिसके साथ आपको दुपट्टा या स्टोल पहनने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इस टाइप की फ्रंट कट कुर्ती को आप घर में भी बना सकती हैं या अपने टेलर और बुटीक से भी बनवा सकती हैं। अगर आप खुद सिलाई करना जानती हैं तो आप अपनी पसंद का फैब्रिक लेकर बना सकती हैं और डिज़ाइन के लिए आप वीडियो में से किसी भी डिज़ाइन को चुन सकती हैं। इस टाइप से आप लो बजट में एक बेहतरीन कुर्ती पा सकती हैं और फ्रंट कट कुर्ती पहनकर आप घर में भी अच्छा लुक क्रिएट कर सकती हैं या फिर आसपास की छोटी-मोटी पार्टियों में इसे बिना झिझक पहन सकती हैं। अगर आप भी फैशन में अपडेट रहना चाहते हैं तो हमारे साथ बने रह सकते हैं। अगर इस वीडियो से आपको थोड़ी सी भी हेल्प मिले तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। आप खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।